Hello everyone, I hope you all are doing well and this video is important for all those students who will going to appear for 10th and 12th board exam. इस टाइम CBSE ने एक important update release किया और उन्होंने ये बताया है कि जो भी स्कूल इस SOP को जो फॉलो नहीं करेगा उनको ये बाहर कर देंगे। That means उनके practical exam को कैंसिल कर दिया जाएगा। सो, ये आपको जो आपकी नोटिफिकेशन है ये आपको मिल जाएंगे CBSE की official site पे, उसी साइट पर जहां पर आप लोगों को डेट शीट देखने के लिए मिली है उसी साइट पर आपको ये पूरी की पूरी SOP मिल जाएगी। और उन्होंने ये बोला है कि जो भी स्कूल इस SOP को फॉलो नहीं करेगा उनके लिए हमारे जो practical exams हैं वो उसको कैंसिल आउट कर देंगे। सो, इसको डाउनलोड कर लेना और अपने इंपॉर्टेंट टारगेट सब पढ़ लेना, ठीक है। चलिए देखते हैं, हम भी आपको समझा देते हैं, ठीक है। इन्होंने कुछ डेट्स बताए हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स बताए हैं, डेट्स फॉर conduct, ठीक है। इन्होंने बताया जो हमारे Winter Bounds हैं, Winter Bounds में क्या होना है, Winter बाउंड स्कूल्स होंगे ना वो 14 नवंबर से हमारे 14 दिसंबर तक कंप्लीट हो जाने चाहिए। Now regular session जो स्टार्ट होगा that is from first of January 2024 to 14 February 2024 पर शुरू कर देना चाहिए उन लोगों को। सेकेंडली उन्होंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी अब बताई गई है। यहाँ पर उन्होंने बताया इन थर्ड पॉइंटर्स की date for uploading the marks, uploading marks, आपके मार्क्स कौन सी डेट को अपलोड कर दिए जाएंगे यहाँ पर उन्होंने मेंशन कर दिया है। अगर कोई भी एरर है अपलोडिंग में तो वो आप लोगों को कैसे फॉलो आउट होना है यहाँ पर बता दिए गए, इंस्ट्रक्शंस बताए गए हैं आप लोगों को। Regular students के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, उन्होंने बताया है कि अगर practical examination project internal assessment shall be conducted for the regular students sponsored through LOC of class 10th and 12th, based होगा किस पर, एलिजिबिलिटी पर बेस्ड हो जाएगा या फिर bonafide status of the students पर बेस्ड है। नेक्स्टली Private students के लिए कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। अनफेयर मींस conduct किया जाएगा तो क्या क्या वो आपके लिए एक्शंस लेंगे या आपके अगेंस्ट एक्शंस होंगे वो सब यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। बोर्ड्स राइट है to cancel the practical exam, ठीक है। तो वो ये बोल रहे हैं CBSE के पास एग्जैक्ट राइट है कि वो आपका एग्जामिनेशन कैंसिल कर दे अगर आप किसी भी अनफेयर मीन्स में पकड़े जाते हैं तो। सो, यहाँ पर क्या होता है, in case it's observed that the direction of boards have not been complied with the school, the board reserves its right to cancel the practical examination. This is one more important thing. अगर आप जो बोर्ड्स की SOP है CBSE ने जो रिलीज की है वो फॉलो नहीं करते हैं तो CBSE के पास पूरा पूरा राइट है कि वो आपके practical examination को कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। सो, इसका वेट नहीं करेंगे, इसको ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, that is the eighth point, ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Now next comes यहाँ पर कुछ और भी बहुत सारे पॉइंट्स मेंशन किए गए which is very important for you. Internal examination से रिलेटेड है, बैच एंड ग्रुप साइज से रिलेटेड है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा examination assessment in the session, किस टाइप से कंडक्ट किया जाएगा, uploading of photographs through which app they will be doing it. Attendance sheet में भी कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए, उसके लिए इन्होंने अलग गाइडलाइंस की गई है। रीस्केड्यूलिंग ऑफ practical exams, ठीक है। और जो मटेरियल है, answer book for the practicals क्या कैसे प्रोवाइड की जाएंगी, सब आप लोगों को यहाँ पर उन लोगों ने कंप्लीट डिटेल प्रोवाइड कर दी गई है। सो, ये आप लोगों को बहुत अच्छे से मिलेगा कि क्या स्केल है ऑफ स्टाफ रेट, ये सब आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया गया है कि जब आपका एग्जाम होगा तब कौन-कौन सा स्टाफ होता है, क्या प्रेजेंट होगा। सो, ये कंप्लीट ब्रोशर है जो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं CBSE के official site से, उसी साइट से जहां पर आपको डेट शीट देखने के लिए मिली है। मेक श्योर गाइस कि आप ईच एंड एवरी एसओपी का पॉइंट बहुत क्लियरली पढ़ ले और आपके दिमाग में क्लियरिटी होनी चाहिए कि आपके थ्रू ये मिस्टेक नहीं हो, because guys it's your boards और क्लास 10th और 12th के लिए बोर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मेक श्योर कि ये आप लोग बहुत ईजिली अच्छे से डाउनलोड कर कर पढ़ ले, कोई मिस्टेक आपकी साइड से नहीं होनी चाहिए। Alright, thank you so much. I hope this video finds you well and this video is important for you और ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी।